हेलो फ्रेंड्स, इस क्लास में मैं आपको बताने वाला हूँ Play Store के बारे में। ये जो हमारा मॉड्यूल रहेगा वो पर्टिकुलरली हमारा Play Store के ऊपर रहेगा, यानी कि कैसे आप अपनी ऐप को Play Store के ऊपर लाइव कर सकते हैं। तो इस पर्टिकुलर मॉड्यूल में हम ये सीखेंगे कि पहले Play Store kya hota hai, क्यों यूज में आता है, देन हम जो ऐप को लाइव करेंगे तो उसके लिए हमको क्या पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड रहते हैं, कैसे आपको अपनी एपीके फाइल को क्रिएट करना है, देन उसको लाइव करना है, और फाइनल हम ये सीखेंगे कि कैसे वो Play Store पे लाइव होगी। तो क्या प्रोसेसेस रहेंगे जब आप एक पर्टिकुलर गूगल प्ले कंसोल के ऊपर लाइव करने जाएंगे। तो आज की क्लास में हम देखने वाले हैं कि Play Store kya hota hai. जैसा कि टर्म सजेस्ट करता है Play Store, इसका पहला नेम था एंड्रॉइड मार्केट। अब ये चीज़ क्या है, इसको अच्छे से समझते हैं। एंड्रॉइड ने अपने लिए एक मार्केट बना रखा है डेवलपर्स के लिए। अब ये डेवलपर्स के लिए कैसा है कि डेवलपर्स जितनी भी अपनी ऐप्स बनाते हैं वो वहां पे लगा सकते हैं, मतलब वहां पे लाइव कर सकते हैं। अब जितने भी यूजर्स हैं एंड्रॉइड के, वो क्या करेंगे, अगर उनको कोई नई ऐप के बारे में जानना है या नई ऐप को इंस्टॉल करना है तो वो उस पर्टिकुलर मार्केट के अंदर जाएंगे, यानी कि Play Store के अंदर जाएंगे और वहां पे सर्च करेंगे, या वहां पे जो भी लिस्टेड एक्टिविटीज हैं उनके अंदर सर्व करेंगे और उनको कोई आइडिया पसंद आता है किसी भी ऐप का तो वो क्या करेंगे, उसको डाउनलोड कर लेंगे, देन उस ऐप को इंस्टॉल करके अपने फोन में चला पाएंगे। तो ये टू वे प्रोसेस है, मतलब एक यूजर के लिए क्या है जहां से वो अपनी ऐप को इंस्टॉल कर सकता है, और एक डेवलपर के लिए क्या है जहां पे वो अपनी ऐप को लाइव कर सकता है। अब हम एज अ डेवलपर, हमारे लिए ये चीज क्यों इंपॉर्टेंट है। देखो, मैंने एक बहुत अच्छी ऐप बना दी, अब कॉन्सेप्चुअल वाइज मेरी ऐप बहुत अच्छी है, लेकिन जब तक लोगों तक नहीं पहुंचेगी मेरी ऐप तब तक मेरे को प्रॉफिट कैसे अर्न होगा, यानी कि यूजर ट्रैफिक जो है वो मेरी ऐप पे कैसे बढ़ेगा। अगर वो नहीं बढ़ेगा तो मैं अर्न नहीं कर पाऊंगा अपनी ऐप से, एड्स लगा के या इन ऐप परचेज से या पेड करके। तो मेरे को यूजर को ज्यादा से ज्यादा मेरी ऐप से अट्रैक्ट करना पड़ेगा, यानी कि वो मेरी ऐप को डाउनलोड करे, डाउनलोड करके इंस्टॉल करे और इंस्टॉल करने के बाद उस ऐप को रन चलाए, और चलाने के बाद में उसकी, अगर मैंने उसकी यूआई और यूएक्स बहुत अच्छे से मैनेज कर रखा है और कॉन्सेप्ट भी अच्छा है, तो वो मेरी ऐप से स्टक रहेंगे लॉन्ग पीरियड के लिए, और जब तक मैं अपडेट्स देता रहूंगा वो मेरी ऐप को कभी अनइंस्टॉल नहीं करेंगे। जैसे कि व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, ये सारी, फेसबुक, ये सारी आप एप्लीकेशन आपके लिए एग्जाम्पल है, ठीक है। तो मेरे को उस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पे ले जाना पड़ेगा मेरी ऐप को, ताकि यूजर के सामने वो चीज़ आए, देन यूजर उसको इंस्टॉल करे, और अगर हमारी ऐप की क्वालिटी बहुत अच्छी है तो वो हमारे ऐप से स्टक रहेगा। और उसके बाद में एक और पब्लिसिटी होती है, एक तो हम मार्केटिंग करते हैं हमारी ऐप की, और एक जब आपका यूजर मार्केटिंग करेगा तो उसका इंपैक्ट जो होता है वो डबल होता है, या डबल या फोर टाइम्स हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं एज अ कंपनी आपको बोलूँ कि ये ऐप बहुत अच्छी है, आप इस पर्टिकुलर ऐप को परचेस कीजिए, आप इस पर्टिकुलर ऐप को डाउनलोड करिए, यूज करिए, तो आपके माइंड में एक थॉट प्रोसेस होगा कि अगर आपको आइडिया पसंद आएगा तभी आप उसको यूज करेंगे। लेकिन अगर आपका कोई फ्रेंड है या आपका कोई रिलेटिव है या आपका कोई नोन पर्सन है जो मेरी ऐप को यूज करता है, अगर उसका एक्सपीरियंस अच्छा रहता है मेरी ऐप के साथ में, तो वो आके आपके साथ में इस पर्टिकुलर ऐप का एक्सपीरियंस जो है वो आपके साथ शेयर करेगा। जैसे ही वो शेयर करेगा दैट मीन्स वो क्या कर रहा है, माउथ पब्लिसिटी कर रहा है कि ये ऐप बहुत अच्छी है। तो वो नेगेटिव भी हो सकती है और पॉजिटिव भी हो सकती है। तो नेगेटिव हमारे लिए काम की नहीं है, लेकिन पॉजिटिव तो हमारे काम की है। तो वो क्या करेगी, हमारी जो ऐप की ग्रोथ है वो into four times into eight times कर देगी। तो इसीलिए हमको एक Play Store पे हमारी ऐप को लाइव करना बहुत इंपॉर्टेंट है। Play Store का मतलब एंड्रॉइड का Play Store हो गया, इसके अलावा भी एंड्रॉइड के लिए फर्दर बहुत सारे Play Store मिल जाते हैं, जैसे सैमसंग का खुद का Play Store है, देन ओप्पो वीवो जो फोन है उनके अंदर उनका खुद का एक Play Store है। तो उन पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म्स के ऊपर भी आप अपनी ऐप को लाइव कर सकते हैं। यानी कि जो एंड्रॉइड Play Store पे जा रहे हैं वो तो आपकी ऐप को डाउनलोड कर ही पाएंगे, लेकिन अगर कोई एंड्रॉइड Play Store को इतना फ्रिक्वेंटली यूज नहीं करता, वो अपने फोन के जो प्ले स्टोर्स हैं जैसे सैमसंग Play Store है या ओप्पो वीवो का जो Play Store है, एंड्रॉइड मार्केट है, वो वहां से अगर ज़्यादातर अपनी ऐप्स को इंस्टॉल करते हैं तो वहां पे भी मेरे पास एक ऑप्शन होगा कि यूज़र को अट्रैक्ट कर पाए और हमारी ऐप को वो यूज़र इंस्टॉल कर पाए। तो इसीलिए हमको Play Store पे हमारी ऐप को लाइव करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा यूज़र तक अपनी ऐप को पहुंचा पाऊँ। जितने ज़्यादा यूज़र्स होंगे मेरी ऐप के, उतना ज़्यादा मेरे को बेनिफिट होगा इन एंड आउट, चाहे वो पैसिव इनकम हो चाहे वो एक्टिव इनकम हो। तो जैसा कि मैंने Play Store के बारे में बताया, Google Play Store formerly Android market, पहले इसको एंड्रॉइड मार्केट नाम से बुलाया जाता था, अभी रिसेंटली इसको चेंज कर दिया गया है पिछले तीन चार साल में Google Play Store से। Is a digital distribution service operated and developed by Google, मतलब ये गूगल का ऑफिशियल Play Store है। ये कौन ऑपरेट करता है? गूगल ही ऑपरेट करता है। तो मेन जो Play Store है ना वो Google Play Store ही है, उसका 95% शेयर है। मतलब कि ज्यादातर एंड्रॉइड यूजर जो है वो आपके Play Store में जाके ही ऐप को इंस्टॉल करते हैं। तो वहां पे तो हमारी ऐप को लाइव करना ही है हमको, अगर हमको ज्यादा यूजर्स अट्रैक्ट करना है हमारी ऐप आइडिया के ऊपर। बट अगर आप चाहते हैं कि जितने रिमेनिंग प्लेटफॉर्म्स हैं उनके ऊपर भी हमारे जो यूजर्स हैं उनको भी हमको टारगेट करना है, तो हम डिफरेंट डिफरेंट जो प्ले स्टोर्स हैं उनके ऊपर ही हमारी ऐप को लाइव कर सकते हैं। It serves as the official app store. अभी मैंने आपको बताया एक ऑफिशियल ऐप स्टोर है किसका? गूगल का। Certified devices running on the Android operating system, मतलब सर्टिफाइड इन द सेंस जो अनरूटेड फोन्स हैं वो सारे आपके कौन से होंगे? सर्टिफाइड फोन्स होंगे, यानी कि जिन फोन्स को रूट नहीं किया गया है, यानी कोई ऐसी एक डिवाइस है जिसके अंदर मैंने एंड्रॉइड ओएस को रूट कर दिया है, एंड्रॉइड ओएस को चला दिया है, ऑफिशियली उसमें नहीं आता है, तो उसमें हो सकता है कि प्रॉब्लम्स क्रिएट करे, उसमें आपको Play Store ना मिले, उसमें Play Store की ऐप्स जो है वो आप सर्फ नहीं कर पाओ, लेकिन फिर भी उसकी एपीके फाइल्स को आप डाउनलोड करके फिर भी चला सकते हैं, बट वहाँ Play Store नहीं चलेगा। तो certified devices running on the Android operating system allowing user to browse and download application developed by the Android software development kit. जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था एसडीके के थ्रू हम क्या करते हैं, डॉट एपीके क्रिएट करते हैं। तो ये हमारे लिए एक प्लेटफॉर्म है, मतलब इसको ऐसे समझो कि एक बहुत बड़ा मॉल है। जैसे हम मॉल्स में जाते हैं, हम एज ए यूजर जाते हैं और कुछ एज अ शॉपकीपर जाते हैं, कुछ अपनी दुकान लगाने जाते हैं और कुछ वहां से दुकान से कुछ लेने जाते हैं। तो हम डेवलपर बन जाएंगे, यानी कि हम हमारी शॉप ओपन कर रहे हैं उस मॉल के अंदर। तो एक मॉल है जो बहुत पॉपुलर है और हर दिन वहीं लोग आते हैं कुछ भी अगर नई चीज़ लेनी है। ये एक ऐसी चीज़ है जहाँ पे मल्टीपल मॉल्स नहीं है, एक ही मॉल है जो बहुत पॉपुलर है, जहाँ पे 95% ऑल ओवर द वर्ल्ड का जो क्राउड है वहीं आता है। तो वहाँ अगर मैंने अपनी शॉप को लगा दिया तो वहाँ यूज़र के आने के चांसेस ज़्यादा है, हमारी ऐप को डाउनलोड करने के चांसेस ज़्यादा है, एंड देन उनको इंस्टॉल करना उसके चांसेस ज़्यादा है। और उसके बाद डिपेंड करता है मेरी ऐप के ऊपर। अगर मेरी ऐप में वो कैलिबर है तो हमारे यूज़र जो है वो धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे, हमारा यूआई और यूएक्स इतना अच्छा है और हमारा जो ऐप आइडिया है वो इतना अच्छा है, तो हमारे यूज़र धीरे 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 करके एक लार्ज बेस में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो ये जो हमारा प्लेटफॉर्म है ये हमको एक स्टार्ट देगा।
ठीक है। तो इसीलिए हमारी ऐप को Play Store पे लाइव करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट सेक्शन में मैं आपको बताऊंगा कि क्या स्टेप्स रहेंगे Play Store पे ऐप को लाइव करने के। तो नेक्स्ट सेक्शन में हम पढ़ेंगे कि कैसे ऐप लाइव करने से पहले आपको एपीके फाइल को क्रिएट करना पड़ता है। देन जब हमारी एपीके फाइल क्रिएट हो जाएगी तो उस एपीके फाइल को कैसे एक प्ले कंसोल होता है उसके ऊपर हमको अपलोड करना है। देन हमको कैसे हमारा पूरा जो इंटरफेस है, मतलब कैसे हमारी जो शॉप बनेगी मॉल के अंदर, फॉर एग्जाम्पल जो हमारा ऐप बनेगा, जो यूजर को इंटरफेस दिखता है, ये ऐप का नाम आता है, देन आइकन आता है, देन स्क्रीनशॉट्स आते हैं, ब्रीफ डिस्क्रिप्शन आता है, लॉन्ग डिस्क्रिप्शन आता है, ये सारी चीज़ें हमको कैसे मैनेज करनी है प्ले कंसोल के ऊपर, वो सारी चीज़ें हम इसी मॉड्यूल में कवर करेंगे। तो इस क्लास के लिए इतना ही, थैंक यू.